यौन शोषण के आरोप में सुनील तिवारी की गिरफ्तारी हुई है। पुलिस की स्पेशल टीम ने यूपी के इटावा से इसे गिरफ्तार किया है। यौन शोषण और बाल मजदूरी का आरोप है। पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी के सलाहकार रहे हैं सुनील तिवारी। तो यौन शोषण और बाल मजदूरी का आरोप है सुनील तिवारी पर, आज गिरफ्तारी हुई है। पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी के सलाहकार हैं सुनील तिवारी। यौन शोषण के आरोपी सुनील तिवारी की गिरफ्तारी पुलिस के स्पेशल टीम ने यूपी के इटावा से गिरफ्तार किया। बाबूलाल मरांडी के सलाहकार थे सुनील तिवारी। यौन शोषण और बाल मजदूरी का इन पर आरोप है और आज गिरफ्तारी हुई है। यौन शोषण के आरोपी सुनील तिवारी गिरफ्तार किए गए हैं। पुलिस की स्पेशल टीम ने यूपी के इटावा से गिरफ्तार किया है। यौन शोषण और बाल मजदूरी का आरोप है। और संवाददाता इमरान हमारे साथ जुड़ गए हैं फोन लाइन से। इमरान, यौन शोषण के आरोपी सुनील तिवारी की गिरफ्तारी हो गई है। एक रसूखदार इंसान जिसके लिए बाबूलाल मरांडी भी बहुत परेशान थे, उन्होंने तो ये भी कह दिया था कि ये आरोप जो है वो गलत है और अब गिरफ्तारी हो गई है।
देखिए बिल्कुल, जिस तरह से ranchi के अरगोड़ा थाने में खूंटी के रहने वाली एक युवती ने दुष्कर्म सहित अन्य मामले जो दर्ज कराए गए थे, इसके बाद SC/ST act सहित कई महत्वपूर्ण धाराएं लगाई गई थी और इसी के तहत सुनील तिवारी ने भी लोअर कोर्ट में बेल पिटीशन अग्रिम जमानत याचिका दायर की, जिसके बाद वो भी वहां पर खारिज हो गए। जिसके बाद कोई राहत नहीं मिलने के बाद इस पूरे मामले में ranchi पुलिस प्रयास कर रही थी कि जो सुनील तिवारी है उसकी गिरफ्तारी हो सके। लगातार अलग अलग जगहों पर छापेमारी भी की जा रही थी और सुनील तिवारी ने हाईकोर्ट का रुख भी किया था। लेकिन इसी दौरान जो ranchi पुलिस है, ranchi पुलिस के स्पेशल सेल ने सुनील तिवारी को जो jharkhand से बाहर से गिरफ्तार किया है, उसे गिरफ्तार करने के बाद आज देर शाम तक ranchi के कोर्ट में भी पेश किया जा सकता है। हालांकि अभी किस तरह से इनको कोर्ट में पेश किया जाएगा, क्या कुछ कार्रवाई की जाएगी, न्यायिक हिरासत में भेजा जाएगा, ये सारी चीजें अभी चल रही है। चूंकि हाई प्रोफाइल केस होने की वजह से लगातार ये सारी चीजें दबाव बन रही थी कि अब तक सुनील तिवारी की गिरफ्तारी नहीं हो पाई। लेकिन सुनील तिवारी की गिरफ्तारी से ranchi पुलिस ने भी थोड़ी सी राहत की सांस ली है, क्योंकि जिस तरह से बाबूलाल मरांडी लगातार इस पूरे मामले में सक्रिय थे और कहीं ना कहीं इस पूरे मामले में ranchi पुलिस में बड़ा दबाव था कि एक VVIP मामले में, एक हाई प्रोफाइल मामले में इस पूरे मामले को किस तरह से टैकल करेंगे, क्योंकि FIR दर्ज करने से लेकर और आज गिरफ्तारी तक इस पूरे मामले में गोपनीयता रखी जा रही थी ताकि ये जो बात है वो बाहर नहीं आ सके। लेकिन लगातार news11 Bharat इस खबरों को प्रमुखता से दिखाते आ रहा था कि क्या कुछ ranchi पुलिस ने अपडेट किया, किस तरह से कार्रवाई की जा रही है और क्या कुछ कार्रवाई हो रही है। उसी के तहत आज जब इनकी गिरफ्तारी हुई तो इनकी गिरफ्तारी के बाद अब सुनील तिवारी को लेकर के ranchi आई है टीम, जो तीन सुनील तिवारी की गिरफ्तारी के 3 टीमें गठन किए गए थे, इसमें से एक टीम ने इसकी गिरफ्तारी की है और अब गिरफ्तारी के बाद ranchi के कोर्ट में पेश किया जाएगा, फिर न्यायिक हिरासत में भेजे जाएंगे।
बिल्कुल इमरान, ये समझना चाहेंगे कि इनके गिरफ्तारी जिस जगह से हुई है, इटावा से इनके गिरफ्तारी हुई है ऐसा बताया जा रहा है, तो क्या ये गुप्त कोई सूचना थी?
देखिए, ranchi पुलिस ने सुनील तिवारी की गिरफ्तारी के लिए उनकी लगातार टेक्निकल जो टीम है वो काम कर रही थी। ranchi पुलिस के 3 स्पेशल टीम टास्क फोर्स बनाए गए थे, जो कि ranchi से बाहर और एक टेक्निकल जो टीम है वो इस पूरे मामले में अपनी निगाहें बनाए हुए थे। और इसी के क्रम में जब ये सारी चीजें सूचनाएं मिली टेक्निकल टीम की मदद से कि सुनील तिवारी का जो मूवमेंट है वो जो है वो दिल्ली कोर्ट के आसपास में, और ऐसे में वो टीम पहले से ही उस इलाके में सक्रिय थी और इसी सक्रियता के आधार पर उसे बीच रास्ते से ही गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तार करने के बाद उसे अब ranchi के अरगोड़ा थाने पुलिस अपने पास लाएगी, उनसे पूछताछ की जाएगी। अब पूछताछ के बाद न्यायिक हिरासत में भेजा जाएगा। चूंकि सुनील तिवारी के खिलाफ 16 अगस्त को ही दुष्कर्म सहित छेड़छाड़ SC/ST act के तहत FIR दर्ज किए गए थे। इसी के तहत लगातार ये प्रयास किए जा रहे थे कि इनकी गिरफ्तारी हो सके। अब जब इनकी गिरफ्तारी हो सके तो कई बिंदु ऐसे थे जिन पर सुनील तिवारी का पक्ष भी जानना जरूरी था और ऐसे में उनके बयान भी बहुत महत्वपूर्ण थे। इसलिए अब ranchi पुलिस जब उसे अपने पास लाएगी तो ranchi के अरगोड़ा थाने में सबसे पहले उनका बयान दर्ज कराया जाएगा और बयान दर्ज कराने के बाद मेडिकल जांच और दूसरे चीजों के बाद उनके कोर्ट में पेश की जाएगी, जिसके बाद न्यायिक हिरासत में भेजा जाएगा। तो उत्तर प्रदेश से गिरफ्तारी की बात सामने आ रही है इस पूरे मामले में। जिस तरह से पुलिस ने कार्रवाई की, 3 अलग अलग टीमें जो थी वो काम कर रही थी। टेक्निकल टीम एक अलग जो डीएसपी के नेतृत्व में टीम काम कर रही थी, दूसरी जो कि ranchi के अरगोड़ा थाना पुलिस खुद इस पूरे मामले पर निगाहें बनाई हुई थी, और एक जो महत्वपूर्ण जो है वो ranchi के वरीय अधिकारी चाहे वो कोई भी हो, तमाम जो लोग हैं वो इस पूरे मामले में निगाहें बनाए हुए थे। पुलिस मुख्यालय भी निगाहें बनाए हुए थे कि क्या कुछ कार्रवाई हो रही है। इसी आधार पर सुनील तिवारी की गिरफ्तारी हुई और गिरफ्तारी के बाद अब सुनील तिवारी को ranchi के अरगोड़ा थाने पुलिस लाई जाएगी और वहां से न्यायिक हिरासत में भेजा जाएगा।
बिल्कुल इमरान, 16 अगस्त को ये मामला दर्ज हुआ था, ये मामला प्रकाश में आया था और आज 12 तारीख है, लगभग एक महीने होने को है। क्या लगता है क्या वजह रही इतना जो लंबा समय लगा, इतना जो अवधि इतनी ज्यादा जो लगी गिरफ्तारी को लेकर के, क्या लगता है कि क्या सुनील तिवारी बच रहे थे या कोई इन्हें सपोर्ट कर रहा था बचने में?
देखिए, जिस तरह से ये पूरा मामला सामने आया उसके बाद 16 अगस्त के बाद से ही सुनील तिवारी इस पूरे मामले पर सबसे पहले अपने आप को बचाने के लिए और राहत लेने की कोशिश की, जिसके बाद लोअर कोर्ट में जब अंतरिम जमानत याचिका दायर की गई तो वहां से भी खारिज हो गया और उसके बाद हाई कोर्ट की तरफ रुख किया गया और इस दौरान ये लगातार बच रहे थे। ranchi पुलिस के को चकमा देने के लिए बीच में टेलीफोन का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे थे। ये दूसरे राह चलने वाले लोगों के टेलीफोन कॉल्स का इस्तेमाल करके अपने जो शुभ चिंतक है राजधानी ranchi में बैठे उस तक अपनी बातों को रखवा रहे थे, अपने अधिवक्ता से लगातार संपर्क में थे। ये सारी चीजें साफ तौर से देखने को मिल रही थी। तो कहीं ना कहीं लोगों के एक जो बचाने की कवायद थी, उन कवायद को लेकर के लगातार प्रयास किया जा रहा था कि सुनील तिवारी की गिरफ्तारी से कम से कम बचाया जा सके, लेकिन ऐसा होता नहीं देखा। ranchi पुलिस ने इस पूरे मामले पर सक्रियता दिखाया और आज जाकर के इनके जब गिरफ्तारी हो गई तो अब कहीं ना कहीं इनकी मुसीबतें अब बढ़ जाएगी, क्योंकि अब न्यायिक हिरासत में भेजे जाएंगे। दूसरी तरफ हाईकोर्ट में भी पूरा मामला पेंडिंग है और वहां से भी अभी तक नई तारीख का ऐलान नहीं हुआ है कि अगली सुनवाई जो है वो किस डेट में निर्धारित की जाएगी। तो ऐसे में अब सुनील तिवारी को न्यायिक हिरासत में जब भेजनी जाएगी तो ये सारी चीजों पर महत्वपूर्ण ये भी रहेगा कि ranchi के अरगोड़ा थाने में सुनील तिवारी के खिलाफ एक और मामला दर्ज था, जो कि बाल श्रम से जुड़ा एक मामला था, जो कि सुनील तिवारी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी और इस पूरे मामले में भी रिमांड पर लिया जाएगा सुनील तिवारी को। तो कहीं ना कहीं एक मामले जहां पर युवती के साथ दुष्कर्म के जो मामले चल रहे थे, इसके साथ ranchi पुलिस ने गिरफ्तार किया, उस वहीं दूसरे मामले में भी बाल श्रम के जो जुड़े एक और अन्य मामले में भी सुनील तिवारी की गिरफ्तारी जो है वो ranchi पुलिस करेगी। बाद में उसमें रिमांड में भी लेकर के उससे भी पूछताछ की जा सकती है। तो कहीं ना कहीं अब यहाँ से सुनील तिवारी की मुश्किलें जो है वो बढ़ गई है। तो न्यायिक हिरासत में पुलिस भेजेगी और फिर आगे की कार्रवाई इस पूरे मामले में की जाएगी।
बिल्कुल इमरान, एक बार फिर से समझना चाहेंगे कि किस तरीके का इन पर आरोप लगा था, यौन शोषण का जो मामला था वो कौन महिला थी जिन्होंने आरोप लगाया था?
देखिए, ये ranchi के अरगोड़ा थाने में 16 अगस्त को एक प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी, जिसमें खूंटी के रहने वाली जो युवती थी उन्होंने ये बात लिखित शिकायत में दर्ज कराई थी कि सुनील तिवारी के घर पर जब वह काम कर रही थी और काम करने के दौरान एक रात सुनील तिवारी उसके घर पर पहुंचे और उसके घर पर उसके छत पर ले जाकर के शराब के नशे में सुनील तिवारी ने न सिर्फ दुष्कर्म किया बल्कि SC/ST से जुड़े जो गाली गलौज और जान से मारने की धमकी दी गई थी। इनके अलावा इस पूरे मामले में बाद में ये भी लिखित आवेदन में बताया गया कि सुनील तिवारी ने दूसरे दिन चुप रहने के लिए युवती से माफी भी मांगे और उसके बाद उसे पैसे और दूसरी चीजों का प्रलोभन भी दिया गया।
जी
इस पूरे मामले को लेकर के एक लिखित शिकायत खूंटी की युवती ने ranchi के अरगोड़ा थाने में दर्ज कराई थी, जिसके बाद ST/SC act और दुष्कर्म के मामलों को जोड़ते हुए ranchi पुलिस ने पूरे मामले पर 16 अगस्त को FIR दर्ज किया था और FIR के बाद इस पूरे मामले पर कार्रवाई की जा रही थी, फिर वारंट लिया गया और वारंट के आधार पर
जी, चलिए, तो 16 अगस्त को मामला दर्ज हुआ था और आज 12 सितंबर है और अब गिरफ्तारी हो गई है और यह देखना दिलचस्प होगा कि ये जो केस है वो किस करवट बैठता है, क्या इसमें फैसला आता है, किस तरीके से सुनील तिवारी जो है उन पर शिकंजा कसता है। बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। news11 bharat, सच है तो दिखेगा।